हेलो एवरीवन, आज की मेरी वीडियो है Pakistan Air Force में aerotrade की। अभी टेस्ट आठ मई से शुरू हो गए ऑनवर्ड बच्चों के। तो आज की मेरी वीडियो aerotrade के मोस्ट रिपीटेड MCQs हैं। इसमें इंशाल्लाह मैं आपके साथ पंद्रह MCQs इंटेलिजेंस के शेयर करूंगा। ये वो MCQs हैं जो मोस्ट पेपर के अंदर आपको फेस करने पड़ेंगे, पेपर के अंदर मिलेंगे। इनको आपने ध्यान से तैयार कर लेना है और वीडियो को पूरा देखेंगे, इंशाल्लाह आपके ये पंद्रह MCQs पेपर के अंदर मिलेंगे। और उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, ऐसी बहुत सी वीडियोस इंशाल्लाह डेली बेसिस पे आपको मिलती रहेंगी। तो इससे जो इंशाल्लाह नेक्स्ट मेरी वीडियो होगी वो sportsman की पूरी एक डिटेल वीडियो होगी, जिसमें मैं इंटेलिजेंस पार्ट और एकेडमिक पार्ट दोनों पे डिटेल एक वीडियो बनाऊंगा। उसे इंशाल्लाह बच्चे जो sportsman के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनकी काफ़ी हद तक तैयारी हो जाएगी। आज की वीडियो सिर्फ aerotrade पे है। तो इसे इंशाल्लाह मजीद जो नेक्स्ट वीडियोस होंगी वो आईएसएसबी पे पूरी एक सीरीज़ मैं बना रहा हूँ, वो कल से उस पर वीडियो अपलोड होना शुरू हो जाएंगी इंशाल्लाह। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेट स्टार्ट।
क्या set which contain all possible elements, जिसके अंदर तमाम पॉसिबल एलिमेंट्स होते हैं वो कौन सा सेट कहलाता है? तो उसको यूनिवर्सल सेट कहा जाता है, उसमें तमाम किस्म के सेट्स के एलिमेंट्स पाए जाते हैं। अब इस क्वेश्चन को देखें कि अब जैसे double nine double nine plus double eight double eight plus triple seven, ये बना उन्नीस छः सौ चालीस। अब इज इक्वल टू आ रहा था उन्नीस सात सौ, इसमें से जैसे ही माइनस करेंगे उन्नीस सात सौ तो आपके पास निकला छत्तीस। इसका मतलब है कि ये इसका छत्तीस आंसर है। ये सिंपल एडिशन वाला सवाल। Which of the following is prime number, यहाँ पे प्राइम नंबर वो नंबर होता है जो सिर्फ अपने ऊपर डिवाइड होता है, किसी दूसरे पे डिवाइड नहीं होता। अब ये तैंतीस है, ये ग्यारह पे डिवाइड हो जाता है, एटी वन नाइन पे डिवाइड हो जाता है, और नाइन्टी सेवन, ये नाइन्टी सेवन इसका बेस्ट आंसर है, ये किसी पे डिवाइड नहीं होगा। Factor of x square minus five x plus plus six, अब इसका फैक्टराइज करना है इसको। अब इसके सिर्फ दो जोड़े आपने दरमियान में बना लेने हैं, minus two x minus three x के जोड़े बन जाएंगे। माइनस माइनस जब प्लस होगा तो फाइव एक्स माइनस का बनेगा, प्लस सिक्स। अब इसमें से ये पहले दो जोड़ों में से एक्स कॉमन आ जाएगा और अंदर एक्स माइनस टू रह जाएगा क्योंकि एक्स स्क्वायर है, तो सेम माइनस है तो इधर माइनस आ गया, थ्री कॉमन लेंगे एक्स माइनस टू, तो ये दो आपके जोड़े निकला है एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस टू, ये इसका आंसर है। Sum of measurement of three angles is, अब जो अगर तीन एंगल्स को जमा करें, एक एंगल 90 डिग्री का होता है, दूसरा 180 का, तीसरा 270 का और चौथा 360 का होता है, तो हमें जब तीन जमा करने हैं तो 270 बने। If in a class 50 student 25 student were passed, find the percentage of passing student. अब इनकी आपने परसेंटेज निकालनी है, तो मतलब सीधी सीधी परसेंटेज है, पचास है तो पच्चीस पास हुए फिफ्टी परसेंट बनेगी। अदरवाइज जो इसका फार्मूला होता है परसेंटेज का, 25 को जब आप 50 पे डिवाइड करेंगे तो परसेंटेज निकल आएगी। सेम आपके जैसे नंबर होते हैं, टोटल कितने आपके नंबर आए हैं और जब टोटल पे डिवाइड करते हैं तो आपकी परसेंटेज। थीटा का क्वेश्चन है, cosecant theta is equal to, ये वन बाई साइन थीटा होता है।
कॉट थीटा ये वन बाई टेन थीटा के होते हैं। Angle from one to ninety degree lie in dash, ये क्वाड्रेंट का आ गया है। फर्स्ट क्वाड्रेंट 90 का होता है, सेकंड 180, 270 और 360 का। ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करता है। 3 पाई डिवाइडेड बाई 2। अब इसकी कैलकुलेशन देखें, यहाँ पे पाई आ जाएगा, उसे 180 बाई पाई से डिवाइड करना होता है, उसके साथ एडिशन की जाती है। जैसे 3 pi by 2 multiply by 180 by pi, तो पाई पाई से ख़त्म हो जाएगा और 2 को जब 180 पे डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 90, 90 को जब 3 से मल्टीप्लाई करेंगे 270 डिग्री आएगा। तो ये इसका आंसर है। पाई बाई 3, अब इसका जो आप पूछ रहा है क्या है, तो इसका आंसर ही 60 डिग्री आता है। क्यों? क्योंकि इसका भी same formula pi by 3 divided multiply by 180 by pi, pi pi से गया तो 3 को जब 18 पे डिवाइड कर 180 पे डिवाइड करेंगे 60 आएगा, तो इसका 60 डिग्री ऑटो पे निकल आएगा। वो कहता है कि triangle which one complementary angle is called, A आएगा राइट एंगल एंड ट्राई एंगल है।